Hello friends, welcome to Maa Saraswati classes. मैं हूं Shivansh Dwivedi. Electronics mechanics ITI maintainer post के लिए ये हमारा वीडियो कोर्स चल रहा है और इस वीडियो कोर्स का ये वीडियो नंबर है ट्वेल्थ। इससे पहले ग्यारह वीडियो ऑलरेडी अपलोड हैं और जितनी भी थ्योरी हो चुकी है उनके क्वेश्चंस को भी इस वीडियो क्लास के माध्यम से डिस्कस किया हुआ है। इन सभी वीडियो को देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। प्लेलिस्ट अगर आपको ना मिले तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दी गई है, वहाँ से जाकर के आप उसे देख सकते हैं। जैसा कि हमारा ट्रांजिस्टर का टॉपिक चल रहा था और कल हमने ट्रांजिस्टर के पार्ट टू को कंप्लीट किया था। वैसे तो ये ट्रांजिस्टर का पार्ट टू कल ही कंप्लीट हो जाता, लेकिन किस किसी प्रॉब्लम की वजह से जो हमारी लाइव क्लास चल रही थी वो बीच में ही ब्रेक हो गई थी, तो वो वहाँ पे पूरी क्लास कंप्लीट नहीं हो पाई थी, इसीलिए हमें ये ट्रांजिस्टर का पार्ट थर्ड लेकर के आना पड़ा। तो ये ट्रांजिस्टर का पार्ट थर्ड है और अगर आज सब कुछ अच्छा रहा तो ट्रांजिस्टर जो है वो पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। फ्रेंड्स आगे बढ़ेंगे उससे पहले इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स के टेक्निकल जो क्वेश्चन है उसके क्वेश्चंस को मैंने खुद कलेक्ट किया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये आपके आने वाले एग्जाम के लिए। इनको फाइव मॉक टेस्ट के आधार पर लिखा है और एक टेस्ट में ये पचहत्तर क्वेश्चन है। इस प्रकार से आपके पाँच मॉक टेस्ट की बात करें तो तीन सौ पचहत्तर क्वेश्चन हो जाते हैं और ये सारे क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। हिंदी रिटर्न में लिखे हुए हैं, Hand written है, PDF Format में है। इनको आप प्राप्त कर सकते हैं। इस whatsapp नंबर पर whatsapp कीजिएगा। यहाँ पे आपको थर्टी रुपीज़ का अमाउंट पे करना होगा और यहाँ से आपको ये सारी की सारी पीडीएफ जो है मॉक टेस्ट की यहाँ से आपको मिल जाएंगी। जैसे कि हम कल ट्रांजिस्टर की टर्मोलॉजीज़ को कंप्लीट कर रहे थे और उसमें हमने रेजिस्टेंस गेन तक पूरा कंप्लीट किया हुआ था, तो इनको आप स्किप मत करिएगा। यहाँ से आपके न्यूमेरिकल क्वेश्चन आते हैं और अगर आपको ये जो फॉर्मूले और जो जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ ये सब आप समझ लेते हैं थोड़ा सा ध्यान से, तो यहाँ से आपके जो क्वेश्चन बनेंगे वो बिल्कुल आपसे गलत नहीं होंगे, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट क्या लगता है उन्हें ये टॉपिक टफ लगता है, इस वजह से उसको स्किप कर देते हैं। और अगर आपको दूसरों से आगे बढ़ना है, कंपटीशन करना है, तो जो मुश्किल चीज़ें हैं उनको भी सीखना बिल्कुल पड़ेगा, तभी आप अपने एग्ज़ाम में अच्छा कर पाएंगे और आप अपनी जॉब को सिक्योर कर पाएंगे। चलिए यहाँ पे देखते हैं वोल्टेज गेन क्या होता है। वोल्टेज गेन, जैसे कि आप समझते हैं, गेन का मतलब होता है लाभ। तो कोई भी गेन होता है उसको निकालने के लिए हम क्या करते हैं, आउटपुट को ऊपर रखते हैं और इनपुट को नीचे रखते हैं। इसी प्रकार से हम क्या है किसी भी आ, उसका गेन जो है वो फाइंड आउट करते हैं। वोल्टेज गेन की बात की जाए तो आउटपुट का जो वोल्टेज है उसमें जो परिवर्तन हो रहा है और इनपुट वोल्टेज में जो परिवर्तन हो रहा है उसी के अनुपात को वोल्टेज गेन कहा जाता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं ये वोल्टेज गेन है, इसको ए वी से डिनोट किया जाता है।
और जब किसी भी वैल्यू को हम ये डेल्टा लगा देते हैं उसके आगे, तो इसका मतलब ये हो रहा होता है कि डेल्टा का मतलब होता है कि उसमें जो है वैल्यू में चेंज हो रहा है, यानी कि वैल्यू परिवर्तित हो रही है। इसीलिए हमने डेल्टा बीसी, बीसी क्यों लगाया, क्योंकि ये कलेक्टर का वोल्टेज है, जो ट्रांजिस्टर का कलेक्टर बेस होता, जंक्शन होता है, सॉरी ट्रांजिस्टर का जो कलेक्टर आपका टर्मिनल होता है वहाँ का वोल्टेज है। और वी बी जो डेल्टा वी बी है ये आपके बेस टर्मिनल का वोल्टेज दिया गया है। और इन दोनों के यहाँ पे आप देख पाएंगे जो आ, इस प्रकार का रेशियो बन रहा है, यही रेशियो आपका वोल्टेज गेन कहलाता है। एक फॉर्मूला आपने देखा होगा कि V is equal to I R, इस प्रकार का फॉर्मूला होता है जो कि ओम्स लॉ से निकल के आता है। तो इसी को थोड़ा सा और मॉडिफाई किया गया और यहाँ पे लिखा गया वी सी की जगह वैल्यू रखी गई आई सी की, और यहाँ पे आर की जगह वैल्यू रखी गई आर आउट की। आर आउट का मतलब है कि जो आपका लोड रेजिस्टेंस होता है उस तरफ जो आपको रेजिस्टेंस लगता है, लोड रेजिस्टेंस नहीं है एक्चुअली, ये जो रेजिस्टेंस आपका आउटपुट पर आ रहा है आपके ट्रांजिस्टर का ही, वही रेजिस्टेंस यहाँ पे आर आउट को रखा जाता है। और इसके अपो जो अपॉन है उसमें आई बी जो आपकी बेस में करंट फ्लो हो रही है, और जो आर आई एन जो इस तरफ पे आपके जो इनपुट टर्मिनल पर जो रेजिस्टेंस होता है उसकी वैल्यू यहाँ पे रखी जाती है। और इस प्रकार से आपका बन के आ जाता है ये। आपको पता है, पहले ही आपको बताया हुआ है कि आई सी अपॉन आई वी जो होता है उसको हम करंट गेन कहते हैं, और करंट गेन को नॉर्मली हम बीटा से डिनोट करते हैं। तो बीटा से इस तरीके से इसको बनाया गया और फॉर्मूला बन के निकल के आया आपका कि A V is equal to beta multiply प्रतिरोध गेन, यानी कि रेजिस्टेंस गेन, इनको हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो जिस प्रकार से भी आपको क्वेश्चन मिले, इस तरीके का क्वेश्चन मिले तो ये वाला फॉर्मूला अप्लाई कीजिएगा, और ये क्वेश्चन की वैल्यू आपको मिले आपके क्वेश्चन में तो ये वाली वैल्यू अप्लाई कीजिएगा। अभी आगे चल के हम इनके न्यूमेरिकल भी करेंगे आगे की क्लासेस में, तो वहाँ से थोड़ा और आपको चीज़ें क्लियर हो पाएंगी। इसके बाद आता है आपका पावर गेन। पावर गेन क्या होता है? इनपुट की पावर में जो परिवर्तन हो रहा है और आउटपुट की पावर में जो परिवर्तन हो रहा है उसी को पावर गेन कहते हैं। तो आप किसी भी, हमने बताया ना स्टार्टिंग में, आउट अगर गेन निकाल रहे हैं तो ऊपर आपको आउटपुट की वैल्यू रखना है और नीचे आपको इनपुट की वैल्यू रखना है। फिर वो का जिस भी टर्मिनोलॉजी में आप निकाल रहे हैं उसी की आप वैल्यू को मान सकते हैं। जैसे कि अगर हम पावर गेन की बात करें तो यहाँ पे पावर जो होगा वो आउटपुट में पावर जो आ रही है और इनपुट में जो पावर आ रही है वो यहाँ पे रख देते हैं। आपको पता होना चाहिए कि power is equal to formula होता है आई स्क्वायर आर. तो आई स्क्वायर की जगह हमने यहाँ पे रख दिया आई सी स्क्वायर, क्योंकि ये आपकी कलेक्टर करंट होती है, और आर आउट का मतलब हो गया कि जो आपके जो आउटपुट जो टर्मिनल है वहाँ का रेजिस्टेंस, और आई बी का मतलब हो गया आपकी बेस में जो करंट जा रही है, और आर आई एन का मतलब हो गया कि इनपुट टर्मिनल पर जो रेजिस्टेंस है उसकी वैल्यू। और यहाँ पे इसकी वैल्यू रखी तो ये आपका पावर गेन का दूसरा फॉर्मूला आया, और ये होता है power gain is equal to beta square multiply resistance gain, ये हो जाता है आपका पावर गेन। इसके बाद अगर करंट गेन की बात की जाए तो करंट गेन जो होता है यहाँ पे तीन फॉर्मूले आते हैं करंट गेन के।
अगर हम अल्फ़ा करंट गेन की बात करें तो अल्फ़ा का मतलब होता है जो आईसी पर आपकी जो करंट चेंज हो रही है, आईसी का मतलब है कि आपका कलेक्टर पर जो करंट की चेंज हो रही है वैल्यू, और अपॉन में आईई एमीटर पर जो करंट की वैल्यू चेंज हो रही है वो, इसके रेशियो को अल्फ़ा कहा जाता है। जबकि क्या होना चाहिए कि वीसीबी, यानी कि वीसीबी जो आपकी बैटरी अप्लाई हो रही है, जो कि कलेक्टर और बेस के उस पर टर्मिनल पर जो बैटरी अप्लाई हो रही है उसके वोल्टेज की वैल्यू जो है कांस्टेंट हो जानी चाहिए। इसके बाद आता है आपका बीटा। बीटा क्या होता है? बीटा होती है आईसी अपॉन आईबी। यहाँ पे इनमें बिल्कुल ध्यान रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आते हैं और आपके एग्जाम में भी आएंगे। अगर आपने प्रीवियस ईयर एग्जाम दिया है या आपने नहीं दिया, किसी और ने दिया है, तो उनसे पूछिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। और यहाँ तक कि इंजीनियरिंग लेवल के एग्जाम में भी बहुत बेसिक क्वेश्चन यहाँ से बन के आते हैं। तो आप लोग बिल्कुल एक एक पॉइंट को नोट करते जाइएगा और याद करते जाइएगा। तो बीटा की वैल्यू निकाल के आई कि वो हो गया डेल्टा आईसी, कलेक्टर करंट पे जो वैल्यू चेंज हो रही है करंट की, और delta IB, delta IB base पर जो वैल्यू चेंज हो रही है करंट की वो, और नियत क्या होना चाहिए VCE, BCE। BCE का मतलब है कि जो आपका एमीटर और कलेक्टर वाली जो टर्मिनल है वहाँ पे जो वोल्टेज है वो वोल्टेज कांस्टेंट होना चाहिए, नियत रहना चाहिए, उसमें कोई चेंज नहीं होना चाहिए। फिर इसके बाद आता है आपका डेल्टा। डेल्टा होता है आपका जो एमीटर पर जो करंट है उसका चेंज होने वाली वैल्यू और आपका जो बेस पे करंट है उसकी चेंज होने वाली वैल्यू, इन दोनों के रेशियो को हम कहते हैं डेल्टा करंट। और डेल्टा करंट में क्या होना चाहिए, एमीटर वाला जो जंक्शन है ना वहाँ पे आपकी जो बैटरी है उसके वोल्टेज को जो है नियत रहना चाहिए, उसके वोल्टेज को कांस्टेंट रहना चाहिए। ये आपका करंट गेन होते हैं और ये तीन प्रकार के करंट गेन है, तो इस तरीके से इनको आप ध्यान रखिएगा। इनमें क्या होता है, कुछ जो इनका संबंध होता है, इनके कुछ रिलेशन होते हैं। जैसे कि अगर हम बीटा की बात करें, beta is equal to alpha upon one minus alpha, यहाँ पे आपको इस तरीके से दे दिया। आपको अगर क्वेश्चन एग्जाम में दे दिया कि अल्फ़ा की वैल्यू दे दी और फिर वहाँ पे आपको बीटा की वैल्यू पूछी, तो इस तरीके से निकालना है। अभी आगे चल के जब हम इनके न्यूमेरिकल करेंगे तब आपको थोड़ा अच्छे से क्लियर होगा, तब तक आप इन फॉर्मूलों को याद कर लीजिएगा। अल्फ़ा और गामा में अगर हम इनके रिलेशन की बात करें तो गामा इज इक्वल टू होता है one upon one minus alpha, ये आपके गामा की वैल्यू होती है। तो इस तरीके से आपको गामा की वैल्यू भी याद रखनी है। कल हम अपनी क्लास में ये सारी चीज़ें तो कवर करी किए ही चुके थे, ये सारी चीज़ें कवर की गई थी। इसके बाद आता है आपका transistor load line. Transistor load line क्या होती है उसको समझ लीजिएगा। ट्रांजिस्टर सर्किट में जो कलेक्टर करंट है उसमें क्या होता है कि कलेक्टर और एमीटर के जो वोल्टेज है उसकी आवश्यकता अनुसार जो वैल्यू ज्ञात करनी होती है तो वहाँ पे हमें ट्रांजिस्टर लोड लाइन की ज़रूरत होती है। लोड लाइन क्या होता है, एक ऐसा तरीका होता है जिसके माध्यम से हमें कलेक्टर करंट आवश्यकता अनुसार कलेक्टर एमीटर वोल्टेज को ज्ञात किया जा सकता है। यानी कि कलेक्टर जो करंट है, कलेक्टर करंट है उसको आवश्यकता के अनुसार कलेक्टर एमीटर वोल्टेज से ज्ञात किया जा सकता है, इसी को हम लोड लाइन कहते हैं। और जो लोड लाइन होती है वो दो टाइप की होती है, एक होती है आपकी डीसी लोड लाइन जो कि हम इनपुट जो नॉर्मली उसके कॉन्फ़िगरेशन में यूज़ कर रहे होते हैं, और एक होती है आपकी AC load line. AC load line मतलब होता है कि जो हमें अपने जो सिग्नल को एम्पलीफाई करना है वहाँ पे एसी लोड लाइन होती है। डीसी लोड लाइन की बात करें सबसे पहले तो ये आप देख सकते हैं कि ट्रांजिस्टर में सैचुरेशन, एक्टिव और कट ऑफ रीजन को दर्शाने के लिए डीसी लोड लाइन का यूज़ किया जाता है। यहाँ पे आपको तीन टर्मोलॉजी मिली है, सैचुरेशन, एक्टिव और कट ऑफ रीजन। ये क्या है ये हम आगे चल के अभी आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले डीसी लोड लाइन को देख लीजिएगा। डीसी लोड लाइन क्या मतलब है कि ट्रांजिस्टर में saturation region, cut off region और एक्टिव रीजन को बताने के लिए डीसी लोड लाइन का उपयोग किया जाता है। बेसिकली ये एक ग्राफ होता है जो कि हमें ये बताता है कि किसी भी ट्रांजिस्टर का saturation region, cut off region और एक्टिव रीजन किस तरीके से है और कैसे बिहेव कर रहा है। ये सारी चीज़ों को हमें दिखाने के लिए डीसी लोड लाइन को हम जो है ड्रॉ करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ट्रांजिस्टर है, उसकी आउटपुट की बात की गई है। आउटपुट पर जो करंट मिलेगी वो आईसी होती है। आईसी का मतलब कलेक्टर करंट, यानी कि कलेक्टर पर जो पार्ट है वहाँ पे आउटपुट पर जो करंट फ्लो हो रही है उसको हम आईसी कह देंगे। और बीसीई, बीसीई का मतलब है कि जो आपकी आउटपुट पर जो जिस प्रकार का कॉन्फ़िगरेशन है, जो बैटरी का वोल्टेज है, उसके बैटरी वोल्टेज को वीसीई कहा जाता है। यहाँ पे इस तरीके से आपने देख लिया। इसके बाद क्या है कि आपका जो यहाँ पे होता है cut off region, cut off region इस तरीके से सैचुरेशन यहाँ पे होता है और सैचुरेशन रीजन को बीसीसी, यहाँ पे आप देख सकते हैं BCC upon RL. Basically ये क्या होता है, बीसीसी अपॉन आरएल ही आईसी होता है। तो इनको बीसी अपॉन आरएल इस तरीके से भी लिख सकते हैं और आईसी इस तरीके से भी लिख सकते हैं। बीच में जो रीजन पाया जाता है उसको एक्टिव रीजन कहते हैं। ये आपका एक्टिव रीजन हो गया। तो लोड लाइन को समझने से पहले ही हम एक्टिव रीजन, सैचुरेशन रीजन और कट ऑफ रीजन को समझ लेते हैं एक बार, ताकि आपको लोड लाइन समझने में और आसानी हो। एक्टिव रीजन क्या होता है? एक्टिव रीजन जो कट ऑफ और सैचुरेशन रीजन के बीच में पाया जाता है उसी को हम एक्टिव रीजन कहते हैं। एक्टिव रीजन का मतलब ये है कि जो हमारा, जो हमने अपने ट्रांजिस्टर को जब कॉन्फ़िगरेशन किया था तब उसके इनपुट पार्ट को हमने फॉरवर्ड वाइज कनेक्ट किया था और जो आपका आउटपुट पार्ट था उसको हमने रिवर्स वाइज कनेक्ट किया था। इनपुट पार्ट का फॉरवर्ड वाइज कनेक्शन का मतलब ये है, जैसे हमने यहाँ पे अपने एक ट्रांजिस्टर को लिया, ये ट्रांजिस्टर आप देख सकते हैं, ये आपका कौन सा ट्रांजिस्टर होगा, ये हो गया आपका पी एन पी ट्रांजिस्टर, ठीक है। ये एक पी एन पी ट्रांजिस्टर का यूज़ किया मैंने और यहाँ पे इसको कॉन्फ़िगरेशन किया तो ये पी पार्ट है। पी पार्ट का मतलब है कि यहाँ पे होल्स ज़्यादा हैं, इसलिए हमने यहाँ पे पॉजिटिव बैटरी को कनेक्ट किया और यहाँ पे इस तरीके से, और ये सेकंड जो आउटपुट पार्ट है यहाँ पे हमने इसको नेगेटिव कॉन्फ़िगरेशन करनी होती है, सॉरी रिवर्स वाइज करना होता है। तो रिवर्स वाइज करने का मतलब है कि यहाँ पे इसको बैटरी के माइनस टर्मिनल से कनेक्ट कर दिया, ये हो गया आपका एक कॉन्फ़िगरेशन। अब ट्रांजिस्टर हमारा रेक्ट जो होगा वो किस रीजन में कहलाएगा, एक्टिव रीजन में कहलाएगा, क्योंकि इसका इनपुट पार्ट जो है वो आपका एक्टिव रीजन में होने के मतलब है कि ये फॉरवर्ड वाइज है और output part, output part active region में होने का मतलब है कि ये रिवर्स वाइज में होना चाहिए। और इसी कॉन्फ़िगरेशन के दौरान जो प्रोसेस होती है उसी को हम कहते हैं एक्टिव रीजन। और एक्टिव रीजन में होने पर ही ट्रांजिस्टर जो है वो ट्रांजिस्टर क्रिया दर्शाता है। तो ये आपको समझ आ गया होगा कि एक्टिव रीजन क्या कहलाता है।
अगर हम बात करें सैचुरेशन रीजन की, तो सैचुरेशन रीजन में क्या है कि लोड लाइन का वह पॉइंट होता है जहां पर जब लाइन कर्व जो है वो इंटरसेक्ट कर रही होती है और ये जो है सैचुरेशन रीजन कहलाता है। सैचुरेशन रीजन से दो आपके क्वेश्चन जो है बेसिकली बन के आते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन। इस बिंदु पर जो है बेस करंट जो है वो अधिक होता है। बेस करंट जो है ना, जब हमने बेस का कॉन्फ़िगरेशन किया तो वहाँ पे जो है वो करंट जो है फ्लो हो रही होती है, वो अधिक करंट फ्लो हो रही होती है। यहाँ पे आपकी करंट अधिक फ्लो होने का मतलब है कि जो आपका आउटपुट पर जो आपको सिग्नल मिलेगा ना, वो ज़्यादा पावर गेन वाला सिग्नल नहीं मिलेगा। पावर गेन वाला सिग्नल नहीं मिलेगा, लेकिन हमें क्या चाहिए, हमें तो पावर गेन चाहिए। पावर गेन या फिर हम उसको कह सकते हैं कि हमें सिग्नल जो चाहिए वो एम्पलीफाई सिग्नल चाहिए। अगर बेस करंट ज़्यादा हो गई तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो करंट यहाँ से आ रही थी वो इससे ज़्यादा बेस करंट का मतलब है कि यहीं पे थोड़ी करंट जितनी भी ज़्यादा हुई वो करंट तो यहाँ पे वेस्ट हो गई, यानी कि यहाँ पे बर्बाद हो गई। तो इसी पॉइंट को, इसी चीज़ को हम सैचुरेशन रीजन कहते हैं। और ये जो आप देख सकते हैं लोड लाइन पर वह पॉइंट जहाँ पर लाइन जो कर्व है इंटरसेक्ट कर दी है, ये ग्राफिकली बात की गई है कि जब हम ग्राफ में दर्शाते हैं तो लोड लाइन जो होती है वहाँ पर जिस पॉइंट पर हमारी लाइन कर्व को इंटरसेक्ट कर देती है उसी पॉइंट को हम सैचुरेशन रीजन कह देते हैं। नॉर्मली सैचुरेशन रीजन क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि बेस करंट जो है वो नॉर्मल से ज़्यादा हो गई, जिसकी वजह से जो हमें पावर गेन चाहिए था वो पावर गेन अब हमें आउटपुट पर उतने बेहतर तरीके से नहीं मिल रहा है। और ट्रांजिस्टर का मतलब हो जा, इसका मतलब ये हुआ कि ट्रांजिस्टर अब एक्टिव रीजन से जाकर के सैचुरेशन रीजन में चला गया है, या फिर जो नॉर्मली जब स्टार्ट होता है तब सैचुरेशन रीजन में ही ट्रांजिस्टर स्टार्टिंग में रहता है। तो ये आपका सैचुरेशन हो गया, ठीक है। सेकंड पॉइंट होता है कि सैचुरेशन रीजन पर जो है कलेक्टर बेस जंक्शन जो है लंबे समय तक रिवर्स वाइज रहता है। तो लंबे समय तक रिवर्स का इसका मतलब है कि कलेक्टर बेस्ड जो जंक्शन है, नॉर्मली जब हम क्या करते हैं ट्रांजिस्टर को अपने कॉन्फ़िगरेशन करते हैं कुछ इस प्रकार से, तो ये वाला पार्ट आपका हो जाता है फॉरवर्ड। मैंने यहाँ बैटरी नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे आप देख लीजिएगा नॉर्मली समझने के लिए, ये आप मैं कॉन्फ़िगरेशन नहीं कर रहा हूँ, नॉर्मली आप समझिएगा। ये वाला पार्ट जो होता है हमारा, ये पार्ट होता है हमारा फॉरवर्ड वाइज और ये होता है रिवर्स वाइज। तो क्या होता है, थोड़ी देर के लिए ये रिवर्स वाइज रहता है, क्योंकि जैसे ही हमारा ट्रांजिस्टर वर्क करने लगता है तो इसका काम जो है रिवर्स वाइज में रहने की वजह से क्या होता है कि ये जो, जो भी यहाँ से आवेश आ रहे हैं, जो भी आपके जो चार्ज आ रहे हैं, उनको ये खींचने का काम करता है। लेकिन अगर ये खींच नहीं पा रहा है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये ज़्यादा समय तक एक्टिव रीजन में जो है वो रिवर्स रीजन में रहने लगा, रिवर्स वाइज रहने लगा। रिवर्स वाइज रहने की वजह से क्या हुआ कि अब ट्रांजिस्टर जो है उसका जो ट्रांजिस्टर की नॉर्मल प्रोसेस थी, जिसमें जिसका उसका गुण था, जिसकी उसकी प्रॉपर्टीज थी, ट्रांजिस्टर की नॉर्मल प्रॉपर्टी क्या थी कि वो जो है एम्पलीफाई कर रहा था, सिग्नल को बढ़ा रहा था। तो अब क्या करेगा कि ज़्यादा समय तक अगर वो रिवर्स वाइज में रहने लगा तो फिर वहाँ से वो रिवर्स वाइज में रहने की वजह से ट्रांजिस्टर क्रिया जो है वो ख़त्म हो जाएगी। तो यही इसका जो है सेचुरेशन रीजन पर कलेक्टर बेस जंक्शन जो है वो लंबे समय तक रिवर्स वाइज में चला जाता है। अगर सेचुरेशन रीजन आ गया तो उसका मतलब ये हुआ कि कलेक्टर बेस जंक्शन जो है वो अब लंबे समय के लिए जो है वो रिवर्स वाइज में आ गया। रिवर्स वाइज में आने आने का मतलब है कि अब हमारा ट्रांजिस्टर जो है जिस तरीके से उसको काम करने चाहिए था, जो ट्रांजिस्टर की क्रिया होनी चाहिए था, अब वो क्रिया वहाँ पे नहीं हो रही है। और सेचुरेशन रीजन कब आ रहा है? ये तब आ रहा है जब हमारा बेस का जो करंट है वो नॉर्मल से बहुत ज़्यादा होने लगा। नॉर्मल से बहुत ज़्यादा होने का मतलब ये हुआ कि अब जो करंट है वो बेस में ही ज़्यादा तक फ्लो होने लगी, इसकी वजह से जो हमारा एम्पलीफाई सिग्नल होना चाहिए था वो नहीं हो रहा है। तो I hope आपका ये सेचुरेशन रीजन वाला पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। अब कट ऑफ रीजन क्या होता है? कट ऑफ रीजन वो होता है, वह बिंदु होता है जहाँ पर लोड लाइन जो है वो कर्व को इंटरसेक्ट जो होती है वो आई बी बराबर जीरो हो जाती है। आई बी बराबर जीरो, यहाँ पर एक टर्म आई आई बी बराबर जीरो, आई बी बराबर जीरो का मतलब हो गया कि बेस करंट बिल्कुल जीरो हो गई। पहली बात तो ये कि बेस करंट को जीरो नहीं होना चाहिए। बेस करंट अगर जीरो होती है तो वो हो जाता है हमारा कट ऑफ रीजन में चला जाता है हमारा ट्रांजिस्टर। कट ऑफ रीजन में चले जाने की वजह से इसी को हम कट ऑफ रीजन कहते हैं। कट ऑफ रीजन का बेसिकली मतलब आप समझिएगा, अगर हम इसको अपने ग्राफ के तौर पे समझें तो इसका मतलब ये होता है कि एक ऐसा पॉइंट जहाँ पे जब हम लोड लाइन को ड्रॉ कर रहे होते हैं तो वहाँ पे जो कर्ण को इंटरसेक्ट कर रही होती है उसी को हम उस पॉइंट को कट ऑफ रीजन कह देते हैं। यानी कि उस पॉइंट को कट ऑफ पॉइंट कहेंगे और वहाँ पे जो आपका रीजन होगा उसको, रीजन का मतलब जो क्षेत्र होगा उसको हम कट ऑफ क्षेत्र कह देते हैं। लेकिन अब ये व्यवहारिक तौर पे समझना है तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर I B is equal to zero हो गई, आई बी जीरो हो गई तो इसका मतलब ये होगा कि कट ऑफ रीजन जो है, अब जो ट्रांजिस्टर है वो कट ऑफ रीजन में आ गया, इसकी वजह से ये क्या होगा कि ये अब काम नहीं करेगा। तो इसी का मतलब है कि अगर आई बी जीरो हुई तो इसका मतलब तब भी ट्रांजिस्टर हमारा ट्रांजिस्टर क्रिया को नहीं दर्शाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि ट्रांजिस्टर क्रिया को नहीं दर्शाएगा कि मतलब कि करंट जो है ना वो कलेक्टर लीकेज करंट फ्लो करने लगेगा। लीकेज करंट का मतलब क्या हुआ कि जो हमारा ट्रांजिस्टर का आउटपुट पार्ट था जिस पे आपका जो देख सकते हैं आपकी रिवर्स वाइज हमने कनेक्ट किया था, तो रिवर्स वाइज में कनेक्ट होने की वजह से अब आई बी तो वहाँ पे आ ही नहीं रही, आई बी जीरो हो गई। इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा आउटपुट पार्ट था अब वो करंट फ्लो तो कर रहा है लेकिन वो रिवर्स वाइज की वजह से फ्लो कर रहा है। रिवर्स वाइज का मतलब हुआ कि अब वो माइनॉरिटी की वजह से फ्लो हो रहा है और माइनॉरिटी वजह से जो करंट फ्लो होता है उसी को हम लीकेज करंट कहते हैं। और इसकी जो इस तरीके से दर्शाते हैं उसका जो हम दर्शाते हैं वो होते हैं आई सी बी ओ, और ये जो है वो बाहर निकलने लगता है, तब भी हमारा ट्रांजिस्टर जो है अच्छे से काम नहीं करता है। तो ये तो होता है आपका कट ऑफ रीजन। और सेचुरेशन रीजन क्या क्या होता है कि आई बी नॉर्मल से बहुत ज़्यादा इसकी जो है करंट फ्लो होने लगती है, इसको सेचुरेशन कहते हैं। और इसके बीच में जो आपका सेचुरेशन रीजन और कट ऑफ रीजन के बीच में एक रीजन पाया जाता है जिसको एक्टिव रीजन कहते हैं, वहीं पे हमारा ट्रांजिस्टर काम करता है और उसी पे हमें ट्रांजिस्टर की जो है एम्पलीफिकेशन जो पावर है, जो प्रॉपर्टी है, वो प्रॉपर्टी हमें मिल पाती है। इसीलिए ट्रांजिस्टर जो है वो एक्टिव रीजन पर ही वर्क कर रहा होता है। तो यहाँ पे आप समझिएगा, अब डीसी लोड लाइन को फिर से समझ लीजिएगा कि ट्रांजिस्टर जो है, ट्रांजिस्टर के सैचुरेशन, एक्टिव और कट ऑफ रीजन को दर्शाने के लिए डीसी लोड लाइन को हम एक ग्राफिकली तौर पर यूज़ करते हैं। और ये आप देख सकते हैं ये डीसी लोड लाइन को दर्शाया गया है। और नॉर्मली जो डीसी लोड लाइन बनती है वो आउटपुट वाले पार्ट पर बनती है। आउटपुट पर जो करंट मिल रही है उसको हम यहाँ पे वाई एक्सेस पर ले लेते हैं और एक्स एक्सेस पर जो लेते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक्स पॉइंट हो गया, ये वाई वाई वाला एक्सेस हो गया, अक्ष मतलब जिसको हम कहते हैं। यहाँ पे हम जो है वो वी सी ई वोल्टेज को ले लेते हैं। अब आप देख सकते हैं ये वाला पार्ट जो देख रहे हैं ये मतलब है कट ऑफ है, कट ऑफ है, कट ऑफ रीजन है। इसका मतलब क्या हो, कट ऑफ पर आपका क्या होता है, I B is equal to zero होती है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं ये एक्टिव रीजन है। एक्टिव रीजन का मतलब हुआ कि आई बी पर जो करंट फ्लो हो रही है वो अब नॉर्मल करंट फ्लो हो रही है, जिस करंट पर जो एम्पलीफायर है यानी कि जो ट्रांजिस्टर है वो एम्पलीफायर को दर्शाता है। एम्पलीफाई मतलब कि हमारा नॉर्मल जो ट्रांजिस्टर की प्रोसेस होती है कि आपके लो रेजिस्टेंस से हाई रेजिस्टेंस की ओर जो सर्किट में करंट फ्लो होने लगती है वही ट्रांजिस्टर का नॉर्मल प्रॉपर्टी होती है, तो उसको दर्शा रहा है। फिर यहाँ पे आता है आपका सैचुरेशन रीजन। सैचुरेशन रीजन का मतलब होता है कि आप आई बी जो है वो नॉर्मल से बहुत ज़्यादा हो गई और इसकी वजह से करंट जो है ना वो सैचुरेशन रीजन में आपका जो है ट्रांजिस्टर पहुँच चुका है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं डीसी लोड लाइन को दर्शाया गया है। एसी लोड लाइन क्या होती है कि डीसी लोड लाइन के बाद आती है, जो डीसी में क्या होते हैं कि हम ट्रांजिस्टर में जो अपना कॉन्फ़िगरेशन कर रहे होते हैं तो वहाँ पे हम डीसी सिग्नल को ही अप्लाई करते हैं, लेकिन ट्रांजिस्टर से हम काम क्या करते हैं बेसिक कि एसी पार्ट को एम्पलीफाई किया जाता है ट्रांजिस्टर के द्वारा। तो एसी लोड लाइन को समझते हैं, यह एक लोड लाइन है जो ट्रांजिस्टर सर्किट के आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक पर खींची जाती है और जब कोई सिग्नल सर्किट पर एम्पलीफाई होता है तब ट्रांजिस्टर एक एम्पलीफायर की तरह वर्क कर रहा होता है। एसी लोड लाइन को खींचते समय एक अधिकतम बिंदु कलेक्टर एमीटर वोल्टेज और दूसरा बिंदु कलेक्टर करंट को दर्शाया जाता है। ये देख सकते हैं ये डीसी एसी लोड लाइन है। तो नॉर्मली आपको बस इतना ही समझना है कि ये आपकी इसी प्रकार से लगभग एसी लोड लाइन होती है जो कि कलेक्टर एमीटर वोल्टेज और दूसरे पॉइंट पर इसमें कलेक्टर करंट को दर्शाया जाता है। कलेक्टर करंट यहाँ पे आपका हो गया और कलेक्टर एमीटर वोल्टेज यहाँ पे हो गया और यहाँ पे जो आप लाइन देख रहे हैं ये एक एसी लोड लाइन को दर्शाया गया है। ये भी लगभग वैसे ही होती है जैसे हम डीसी लोड लाइन को दर्शाते हैं। डीसी लोड लाइन पे सिर्फ इतना पता चलता है कि ये ट्रांजिस्टर हमारा एक्टिव रीजन में है कि सैचुरेशन रीजन में है या कट ऑफ रीजन में है। इन तीनों पॉइंट को दर्शाने के लिए डीसी लोड लाइन का यूज़ किया जाता है। एसी लोड लाइन पे क्या करते हैं कि जो एमीटर का कलेक्टर एमीटर वोल्टेज होता है एक पॉइंट पर उसको दर्शाया जाता है और दूसरे पॉइंट पर कलेक्टर करंट को दर्शाया जाता है। तो ये होती है आपकी एसी लोड लाइन। तो I think आपको ये सारी चीज़ें समझ आ रही होंगी, जो भी मैं आपको स्टार्टिंग से बता रहा हूँ वो सारी चीज़ें समझ आ रही होंगी कि क्या आपका ये गेन था क्या नहीं था और किस तरीके से आपका ट्रांजिस्टर का नॉर्मल जो टर्मोलॉजीज होती है वो सारी सब चीज़ें समझ में आ गई, लोड लाइन आपको समझ में आ गई होगी। इसके बाद आता है आपका क्वाइसेंट पॉइंट। क्वाइसेंट पॉइंट क्या होता है, जिसको हम क्यू पॉइंट कहते हैं नॉर्मली। क्वाइसेंट का हिंदी में मतलब होता है कि मौन। मौन मतलब कि एक ऐसा, एक ऐसी स्टेज जहाँ पर वो जो है स्टेबल हो गया, यानी कि स्टेबल का मतलब एक स्थिरता आ गई उसमें। ट्रांजिस्टर में अभी आपने देखा कि हमने तीन चीज़ों को डिस्कस किया। एक था आपका cut off region. Cut off region में आईबी जो करंट होती है वो ज़ीरो हो जाती है, जिसकी वजह से ट्रांजिस्टर कट ऑफ रीजन में आ जाता है। अगर आईबी जो है वो नॉर्मल पर रहती है तब हमारा ट्रांजिस्टर एक्टिव रीजन में रहता है, और आईबी अगर बहुत ज़्यादा नॉर्मल से बढ़ जाती है तब ट्रांजिस्टर हमारा सैचुरेशन रीजन में पहुंच जाता है।
तो क्वाइसेंट पॉइंट का क्या मतलब हो गया? तो क्वाइसेंट पॉइंट क्यू बिंदु एक ऐसा पॉइंट होता है जो ट्रांजिस्टर को ये हमें पता चलता है उससे कि ट्रांजिस्टर जो है वो एक्टिव रीजन में है। एक्टिव रीजन का मतलब कि एक्टिव रीजन में ही ट्रांजिस्टर अपनी प्रॉपर्टी को दर्शा रहा होता है। प्रॉपर्टी को दर्शाने का मतलब कि जो उसका वास्तविक गुण है, यानी कि जो सिग्नल को एम्पलीफाई करने का उसका मेन काम है, वो क्यू पॉइंट पर ही कर रहा होता है। तो इसका मतलब हो गया कि ये क्वाइसेंट पॉइंट। यहाँ पे एक देख सकते हैं, मैंने ग्राफ बनाया है आपको, ग्राफ में ये देख सकते हैं लगभग लोड लाइन की तरह यहाँ पे डीसी लोड लाइन को दर्शाया है। अब यहाँ पे मैंने बताया था कि ये पॉइंट होता है आपका कट ऑफ पॉइंट, यहाँ पे आपका सैचुरेशन, और बीच में कहीं होता है आपका एक्टिव रीजन। तो बीच में एक्टिव रीजन का मतलब है कि वहाँ पे Q is equal to Q। अब देखिए क्या होता है कि आपके ये तीनों जो रीजन होते हैं वो किस पे डिपेंड कर रहे होते हैं, आईबी पर ही डिपेंड कर रहे होते हैं। तो मैंने बताया था ना कि आईबी पर एक ऐसा नॉर्मल करंट जिस पे आपका ट्रांजिस्टर जो है वो एक एक्टिव रीजन में काम कर रहा होता है, उसी की वैल्यू को, उसी वैल्यू पर जब हम ट्रांजिस्टर के डीसी लोड लाइन में ग्राफिकली तौर पे दर्शाते हैं तो उसी पॉइंट को हम क्यू पॉइंट कह देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मान लीजिएगा कि हमारा एक ट्रांजिस्टर है जिसमें हम आईबी की वैल्यू जो है वो एक फाइव माइक्रो एम्पियर रखते हैं। फाइव माइक्रो एम्पियर होने की वजह से नॉर्मल ही भी नॉर्मल भी फाइव माइक्रो एम्पियर ही यूज़ होती है। तो आईबी की वैल्यू अगर फाइव माइक्रो एम्पियर है तब ट्रांजिस्टर हमारा एक्टिव रीजन में आ गया। एक्टिव रीजन में आने का मतलब है कि ट्रांजिस्टर अब अपनी ट्रांजिस्टर की प्रॉपर्टी को पूरी तरीके से दर्शा रहा है। प्रॉपर्टी दर्शाने का मतलब कि ट्रांजिस्टर जो है वो अपना काम कर रहा है, यानी कि सिग्नल को एम्पलीफाई कर रहा है। तो ये एक ऐसा पॉइंट यहाँ पे दर्शा दिया जिसमें आईबी की वैल्यू फाइव माइक्रो एम्पियर हो गई और यहाँ पे आपका क्यू पॉइंट बन गया। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे अब ट्रांजिस्टर हमारा एक्टिव रीजन में प्रॉपरली वर्क कर रहा है। इसी चीज़ को डीसी लोड लाइन पे दर्शाने के लिए क्यू पॉइंट की आवश्यकता होती है। तो I hope आपको अब क्वाइसेंट पॉइंट, जिसका मतलब है क्यू पॉइंट, समझ आ गया होगा। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट टर्मोलॉजीज होती है ट्रांजिस्टर से रिलेटेड, उसका होता है नाम transistor power rating. Transistor power rating क्या होती है, थोड़ा इसको समझिएगा। यहाँ से भी आपके क्वेश्चन आते हैं, न्यूमेरिकल क्वेश्चन आते हैं, तो बिल्कुल आप ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन होते हैं, फार्मूला बेस्ड ही क्वेश्चन होते हैं। हालांकि कि आप इनको अगर आपको फार्मूला याद है तो आपने वैल्यू को पुट किया, आपका आंसर निकल के आ गया। तो यहाँ पे ट्रांजिस्टर पावर रेटिंग क्या होती है? ट्रांजिस्टर पावर रेटिंग का मतलब है ट्रांजिस्टर का मेन काम क्या है कि इनपुट पे जो हम दे रहे हैं पावर, वो आउटपुट पर इसकी पावर गेन मिल रही है। गेन का मतलब है कि पावर हमें ज़्यादा मिल रही है आउटपुट पर। लेकिन अब ट्रांजिस्टर एक आइडियल चीज़ तो है नहीं, आदर्श चीज़ तो है नहीं, ये भी पावर को ऐसा होगा इसमें कि पावर जो है वो कुछ व्यर्थ जाएगी। व्यर्थ का मतलब कुछ पावर वेस्ट हो जाएगी। वेस्ट का मतलब कि जैसे कि अगर उसमें कुछ काम हो रहा है ट्रांजिस्टर के अंदर जो प्रोसेस चल रही है उसकी वजह से पावर जनरेट होगी और वो हीट के तौर पर बेकार चली जाएगी। जो पावर हमें करंट के तौर पर दे रहे थे, आपको पता होना चाहिए कि ऊर्जा जो है वो संरक्षित रहती है।
ऊर्जा को सिर्फ एक रूप से दूसरे रूप में हम चेंज कर सकते हैं, ना तो उसको बना सकते हैं ना उसको हमेशा के लिए ख़त्म कर सकते हैं। जैसे मान लीजिएगा आपका जो बल्ब है, अगर आपके रूम में बल्ब जल रहा है तो ये किस वजह से जल रहा है, इसमें जो है वो एसी, इसमें जो करंट आ रही है, करंट की वजह से, करंट किसी वजह से फ्लो हो रही है, वो आपकी करंट फ्लो हो रही है और ये जो है एसी आपका जनरेट बल्ब जल रहा है, जिसकी वजह से आपका ये प्रकाश ऊर्जा में चेंज हो रही है। इसका मतलब यही हुआ कि जब हम ट्रांजिस्टर को बनाते हैं तो उसमें उसकी परमिसेबल पावर डिसिपेशन को ही ट्रांजिस्टर का पावर रेटिंग कहा जाता है। यानी कि उसके लिए एक परमिसेबल यानी कि स्वीकृत शक्ति अपव्यय होती है कि इतनी शक्ति ही इसमें अपव्यय होनी चाहिए, अगर इससे ज़्यादा उसकी शक्ति अपव्यय हो रही है तो फिर यह ट्रांजिस्टर जो है हमारे काम का नहीं है और ये ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये होता है इसका फॉर्मूला, जिसका मतलब होगा P total, P total is equal to T J max minus T A M B upon Q. P total क्या होता है कि ट्रांजिस्टर का कुल पावर डिसिपेशन। ट्रांजिस्टर का कुल पावर डिसिपेशन का मतलब क्या होगा कि जो आपकी कुल पावर व्यय हो रही है, ट्रांजिस्टर की कुल पावर व्यय का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे हमें ट्रांजिस्टर कितनी पावर को ख़राब कर रहा है, कितनी पावर हमारे काम की नहीं है जो हीट के तौर पर व्यय जा रही है, वेस्ट जा रही है, वो हम वैल्यू यहाँ पे इस फॉर्मूले से फाइंड कर रहे हैं। तो टी जे मैक्स का मतलब हो गया कि अधिकतम जंक्शन तापमान, टी जे मैक्स यहाँ पे अधिकतम जंक्शन तापमान में से घटाते हैं हम क्या, एम्बिएंट टेम्परेचर को। एम्बिएंट टेम्परेचर का मतलब होगा कि जो नॉर्मल हम जिस जहाँ पे जिस रूम में उस ट्रांजिस्टर का काम चल रहा है, जहाँ पे वो काम कर रहा है, उस एनवायरनमेंट का, वहाँ के आसपास के क्षेत्र का कितना टेम्परेचर है, उतने टेम्परेचर को घटा देते हैं और उसमें से इसको भाग कर देते हैं किसको, थर्मल रेजिस्टेंस को। जो ट्रांजिस्टर का थर्मल रेजिस्टेंस होता है उसकी वैल्यू से भाग कर देते हैं, तो यहाँ पे हमें निकल के आ जाती है हमारी ट्रांजिस्टर की पावर रेटिंग। अगर हम इसकी टी जे मैक्स की बात करें, अधिकतम जंक्शन तापमान, तो इसकी वैल्यू लगभग फिक्स होती है। जर्मेनियम के लिए ये 90 डिग्री सेल्सियस सॉरी सेंटीग्रेड और यहाँ पे सिलिकॉन के लिए ये 150 डिग्री सेंटीग्रेड ये वैल्यू होती है। तो ये इसकी वैल्यू फिक्स हो गई। फिर बाकी आपका नॉर्मल डिपेंड करता है कि आपका जो जो ट्रांजिस्टर है वो नॉर्मल आपका कहाँ पे काम कर रहा है, ज़्यादा वहाँ पे हीट तो नहीं है वहाँ के एनवायरनमेंट में, या फिर वो नॉर्मली है इस तरीके से। और क्यू की वैल्यू भी फिक्स होती है, थर्मल रेजिस्टेंस होता है जिसको हर प्रकार के ट्रांजिस्टर के लिए ये वैल्यू अलग अलग होती है। तो आई होप आपको ये ट्रांजिस्टर पावर रेटिंग समझ में आ गई होगी। एक पॉइंट और होता है thermal run away. Thermal run away क्या होता है, मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है अभी, मुझे उसको जो है वो उस टाइम पे जब मैं नोट्स कर रहा था तब मुझे थोड़ा ध्यान नहीं आया, तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ थर्मल रन अवे क्या होता है। थर्मल रन अवे का मतलब जैसे ये क्यूशेंट पॉइंट होता है ना हमारा, थर्मल रन अवे का मतलब होता है कि क्यूशेंट पॉइंट जो है यहाँ पे ट्रांजिस्टर हमारा काम कर रहा है, इस पॉइंट पे पर्टिकुलर टाइम पॉइंट पे ट्रांजिस्टर काम कर रहा है। थर्मल रन अवे का मतलब क्या हुआ कि ट्रांजिस्टर के अंदर जो प्रोसेस हो रही है उसमें क्या हो रही है, अंदर ही अंदर कहीं ना कहीं उसमें हीट जनरेट हो रही है। हीट जनरेट होने का मतलब है कि वहाँ पे थोड़ा बहुत उसमें जो करंट फ्लो हो रही है, करंट फ्लो होने का मतलब है कि उसमें कुछ ना कुछ चेंज आएगा।
और ये क्यू पॉइंट जो है वो खिसक जाएगा। खिसकने का मतलब है क्यू पॉइंट एक ऐसा स्टेबल पॉइंट था जहाँ पे ट्रांजिस्टर एक्टिव रीजन में वर्क कर रहा था। अगर क्यू पॉइंट ऊपर चले जाने लगा तो वो सैचुरेशन रीजन में हो जाएगा, और अगर नीचे चला गया तो क्यू पॉइंट अगर नीचे चला गया तो वो कट ऑफ रीजन में हो गया। तो जो हीट बढ़ती है ना, हीट की वजह से ही वो ट्रांजिस्टर या तो सैचुरेशन में रीजन में खिसक जाता है या फिर एक्टिव रीजन से या तो सैचुरेशन में चला जाता है या फिर कट ऑफ रीजन में आता है, आ जाता है। तो इसकी वजह से ट्रांजिस्टर ख़राब होने लगता है और ये इसके ट्रांजिस्टर के पैरामीटर पर डिपेंड करता है कि उसकी पावर रेटिंग क्या है। ये अभी बताया ना मैंने आपको, ये पावर रेटिंग की उसकी पावर रेटिंग क्या है, उसमें किस तरीके की करंट फ्लो हो रही है, कितनी करंट उसमें फ्लो होनी चाहिए, ये इन सभी पैरामीटर पर उसका थर्मल रन अवे काम कर रहा होता है। एक क्वेश्चन आपने पढ़ा होगा कि पावर ट्रांजिस्टर जो होता है ना, उसमें हम हीट सिंक का यूज़ करते हैं। हीट सिंक का मतलब क्या होता है? हीट सिंक एक ऐसी, जैसे नॉर्मली हम एल, जो हमारा ट्रांजिस्टर है, जैसे ये एक ट्रांजिस्टर हो गया मान लीजिएगा, इसमें यहाँ पे आपका एमीटर, ये आपका कलेक्टर और ये बेस हो गया। तो हीट सिंक क्या होता है कि आपका ट्रांजिस्टर जब वर्क कर रहा होता है ना तो वो हीट होने लगता है। तो एक ऐसी धातु की प्लेट हम ट्रांजिस्टर के कलेक्टर बेस पर चिपका देते हैं, कलेक्टर बेस पर ही चिपकाएंगे यहाँ पे। इसका रीज़न भी अभी आपको मैं बताऊंगा कि कलेक्टर बेस पर एक एल्यूमिनियम, नॉर्मली हम एल्यूमिनियम की प्लेट का यूज़ करते हैं, तो एल्यूमिनियम धातु को उसके कलेक्टर बेस से चिपका देते हैं, जिसकी वजह से अगर उसमें जो हीट जनरेट होती है ना, वो हीट जो है वो उस एल्यूमिनियम की प्लेट को गर्म करेगा और एल्यूमिनियम की प्लेट क्या होगी कि वायुमंडल में उस हीट को बाहर कर देगी। तो इसकी वजह से जो ट्रांजिस्टर है वो ख़राब नहीं होता है, उसकी पावर रेटिंग में चेंज नहीं होगी, और पावर रेटिंग में चेंज नहीं होगी तो उसमें क्या होगा कि हमारा ट्रांजिस्टर एक्टिव रीजन में रहेगा ही। तो ये आपका इसका हीट सिंक का यूज़ होता है। अब एक क्वेश्चन बनता है कि हम इसको कलेक्टर पर ही क्यों यूज़ करते हैं। एक बच्चे ने क्वेश्चन किया था कि इसको हम बेस पर क्यों यूज़ नहीं करते, क्योंकि उसके मन में ये सवाल आया कि बेस पर जो है ना वो आपका यहाँ से आ, ये आपके अगर मेजोरिटी कैरियर्स आ रहे हैं और बेस में तो माइनॉरिटी रहते हैं, तो यहाँ पे आपका आने की वजह से डिफ्यूजन तो सबसे ज़्यादा यहाँ पे होगा, कोलाइजन यहाँ पे होगा आपके होल्स का और आ, इसके होल्स का और इलेक्ट्रॉन्स का, तो यहाँ पे हीट जनरेट ज़्यादा होनी चाहिए। तो एक बच्चे के मन में सवाल आया कि यहाँ पे क्यों यूज़ नहीं करते, तो देखिए यहाँ पे आपका बेस रीजन बहुत पतला होता है, वो सिर्फ हम इसलिए रखते हैं कि उसमें जो हमारा ट्रांजिस्टर का मेन काम होना चाहिए ना, वो बेस की वजह से ही बनता है। लेकिन क्या होता है कि जैसे यहाँ से डिफ्यूजन कुछ तो माइनॉरिटी मेजोरिटी कैरियर्स जो होते हैं वो डिफ्यूज़ कर जाते हैं, लेकिन बहुत सारे मेजोरिटी कैरियर्स जो है ना वो कलेक्टर की ओर बढ़ जाते हैं और उनका जो कोलाइजन होता है, उनका जो डिफ्यूजन होता है वो कलेक्टर बेस पर ही होता है। जब उनका कोलाइजन या डिफ्यूजन कलेक्टर बेस पर होगा तो हीट भी कहाँ जनरेट होगी, हीट फिर कलेक्टर पर ही जनरेट होती है। एक दूसरा रीजन भी यही होता है कि जो कलेक्टर टर्मिनल होता है ना हमारे ट्रांजिस्टर का, उसको हम ज़्यादा इसीलिए बनाते हैं, उसका पार्ट को थोड़ा बड़ा इसीलिए बनाते हैं कि वहाँ पर जो कोलाइजन रहे वो आसानी से हो सके और हीट अगर ज़्यादा जनरेट हो रही है तो फिर उसके लिए हम हीट सिंक का यूज़ कर देते हैं, जो कि हीट अगर जनरेट हो रही है तो हीट सिंक के थ्रू एनवायरनमेंट में बाहर चली जाती है। तो ये आपका फैक्ट होता है आपके हीट सिंक का। I hope आपको ये क्वेश्चन भी समझ आ गया होगा। अक्सर ये सवाल आपके एग्जाम में भी आता है कि हीट सिंक क्या होता है, आपको कैसे काम करता है। तो ये सारी चीज़ें जब मैं आपको पीडीएफ कोर्स दूंगा तो उस टाइम पे पीडीएफ में सारी चीज़ें आपके वन बाई वन सारी चीज़ें वहाँ पे डिनोट होंगी और उस तरीके से आपके एग्जाम में भी वो सारी चीज़ें हेल्प करेंगी।
तो फ्रेंड्स इस तरीके से ये आपका ट्रांजिस्टर जो है वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाता है। बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर था, इसी को नॉर्मली हम ट्रांजिस्टर भी बोल देते हैं। इसके बाद कल हम क्या करेंगे, कल हम पढ़ेंगे ट्रांजिस्टर के जो क्वेश्चन है उनको क्वेश्चंस को लगाएंगे कि आपको अब कितना बनने लगा है, उन क्वेश्चन से थोड़ा बहुत आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा, तो उन क्वेश्चंस को कल की क्लास में करेंगे। उसके बाद आता है हमारा एफ ई टी, मॉसफेट, ये इस तरीके की ट्रांजिस्टर होते हैं, तो उनको फिर हम आगे के और आगे के वीडियोज़ क्लासेस में कंप्लीट करेंगे। तो अगर आपको हमारी क्लास अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, जिसकी वजह से आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी, और अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर से इस वीडियो को शेयर कर देना जो लोग इसकी तैयारी कर रहे हैं। और अंत में आपको बता दें, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स के जो टेक्निकल सब्जेक्ट हैं उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को मैंने खुद कलेक्ट किया हुआ है। ये आपके बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, किसी भी एग्जाम में अगर आप जा रहे हैं और मेंटेनर पोस्ट के लिए, जो कि ITI पोस्ट के लिए, तो ये क्वेश्चन बहुत हेल्पफुल रहने आपके लिए। ये फाइव मॉक टेस्ट पर आधारित है, मॉक टेस्ट में इसको डिजाइन करके रख दिया है, Hand written है, PDF Format में है, परीक्षा उपयोगी सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है। इनको पाने के लिए आपको इस नंबर पर whatsapp करना होगा, यहाँ पे आपको थर्टी रुपी का अमाउंट पे करना होगा और यहाँ से आपको ये पीडीएफ जो है अवेलेबल हो जाएगी। So friends, thank you for watching. मिलते हैं कल इतने ही टाइम इसी क्लास में।